विद्यार्थियों, गुप्त काल में विज्ञान के विकास के अंतर्गत हमने पूर्व कक्षा में वराह मिहिर के व्यक्तित्व के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। आज हम उसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए वराह मिहिर के कृतित्व के ऊपर चर्चा करेंगे। पंच सिद्धांतिका के सिद्धांत, इनके नाम से ही स्पष्ट होता है कि यह पाँच सिद्धांत वाला ग्रंथ है। यह ग्रंथ इनका सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। इसमें उन्होंने पाँच सिद्धांतों का विश्लेषण किया है। कुछ सिद्धांत इनसे पूर्व के थे और कुछ सिद्धांत उनके समय के थे। यह ग्रंथ तीन खंडों में विभक्त है। प्रथम खंड खगोल विद्या पर प्रकाश डालता है और शेष दो खंडों में ज्योतिष विज्ञान के सिद्धांतों का विश्लेषण किया गया है। खगोल विद्या से संबंधित प्रथम खंड में आपने यह भी बताने का प्रयास किया है कि खगोल विद्या के अध्ययन के लिए किन किन बातों का ज्ञान होना आवश्यक है। अरब यात्री अल बरूनी ने इस ग्रंथ के आधार पर वराहमिहिर की भारी प्रशंसा की है। उपयुक्त ग्रंथ अठारह तक अप्राप्य रहा, परंतु प्रोफेसर बूलर को बंबई में संस्कृत ग्रंथों की खोज करते हुए इसकी दो प्रतियाँ प्राप्त हुई। उनकी प्राप्ति के उपरांत इस ग्रंथ में उल्लेखित पंच सिद्धांतों का विश्लेषण करने हेतु उसका अंग्रेज़ी भाषा में अनुवाद किया गया। अनुवादक डॉक्टर थीबो और महामहोपाध्याय पंडित सुधाकर द्विवेदी थे। अनुवाद हो जाने के उपरांत इस पर टीका भी लिखी गई। टीका सहित इस ग्रंथ का प्रकाशन अठारह नवासी में किया गया। प्रकाशित हो जाने पर भी इस ग्रंथ को करण ग्रंथ की श्रेणी में रखा गया। करण ग्रंथ से तात्पर्य उस ग्रंथ से है जिसमें ज्योतिष की गणित पूर्ण बारीकी से न की जाकर मोटे रूप से करके वर्णित कर दी जाती है। इस करण ग्रंथ के आधार पर ही पंच सिद्धांतिका ग्रंथ में उल्लेखित पाँच सिद्धांतों का विश्लेषण किया गया है। पंच सिद्धांतिका में पितामह, वशिष्ठ, रोमक, पौलिश तथा सौर्य के पाँच सिद्धांतों का सारांश दिया गया है।
वराहमिहिर ने पंच सिद्धांतों का विश्लेषण करने के साथ साथ उनकी श्रेष्ठता तथा महत्व के आधार पर उनके स्थान भी निर्धारित कर दिए गए हैं। सिद्धांतों का विश्लेषण निम्न प्रकार से है। पहला, पितामह सिद्धांत। ये सिद्धांत वराहमिहिर ने अपने ग्रंथ के बारहवें अध्याय में केवल पाँच श्लोकों के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। इन पाँच श्लोकों में उल्लेखित है कि सूर्य का युग पाँच वर्ष का होता है। तीन महीने में एक अधिमास आ जाता है और बासठ दिन में एक तिथि घट जाती है। यह सिद्धांत मौलिक रूप से पितामह ने वेदांग ज्योतिष के आधार पर प्रतिपादित किया था और वराहमिहिर ने अपने ग्रंथ में इसका उल्लेख किया है। प्रथम तीन श्लोकों से ग्रंथ की शैली का भी पता चलता है। दूसरा सिद्धांत, रोमक सिद्धांत। जैसा कि हम पूर्व में व्यक्त कर आए हैं कि वराहमिहिर से पूर्व उत्तर पश्चिमी भारत में यवन आकर बस गए थे और उनकी ज्योतिष से भारतवासी प्रभावित हो चुके थे। यही कारण है कि वराहमिहिर ने भी यूनानी ज्योतिष का अध्ययन किया। अपने ग्रंथ में उन्होंने कई यूनानी पारिभाषिक शब्दों का प्रयोग भी किया है। वस्तुतः उनका पंच सिद्धांतिका ग्रंथ यूनान के ज्योतिष विज्ञान से प्रभावित है और उसी के परिणाम स्वरूप उन्होंने रोमक सिद्धांत का अपने ग्रंथ में उल्लेख किया है। रोमक सिद्धांत के अंतर्गत बताया गया है कि सूर्य और चंद्रमा का युग 2850 वर्ष का होता है। इस सिद्धांत में एक युग में एक हजार पचास अधिमास बताए गए हैं। घटने वाली तिथियों की संख्या सोलह हजार पाँच सौ सैंतालीस बताई गई है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन यूनानी ज्योतिषी मेटन ने किया था। रोमक सिद्धांत के अंतर्गत यदि गणित किया जाए तो वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे पचपन मिनट और बारह सेकंड आ जाते हैं। परंतु इस रोमक सिद्धांत के अंतर्गत वराहमिहिर ने कुछ ऐसे भी तत्वों का उल्लेख किया है जो यूनानी ज्योतिष से मेल नहीं खाते। अतः स्पष्ट है कि वराहमिहिर ने यूनानी ज्योतिष का अंधानुकरण तो नहीं किया है। तीसरा सिद्धांत पॉलिश सिद्धांत है। यह सत्य है कि वराहमिहिर ने यूनानी ज्योतिष का अंधानुकरण नहीं किया है, पर यह भी प्रमाणित है कि उनका ग्रंथ यवन ज्योतिष से प्रभावित है। भारतीय विद्वानों ने इस तथ्य पर समालोचना करते हुए लिखा है कि वराह मिहिर उदार विचारों के ज्योतिषी थे। उन्होंने यूनानी ज्योतिष का अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया था। अतः उनके विचारों में यूनानी ज्योतिष से प्रभावित होना स्वाभाविक था। इसके दूसरे प्रमाण स्वरूप हम पॉलिश सिद्धांत को ले सकते हैं। इस सिद्धांत के अनुसार एक वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे और बारह मिनट का ही होता है। इस सिद्धांत में यह तो नहीं बताया गया है कि एक महान युग में कितने अधिमास होते हैं और कितनी तिथियाँ कम हो जाती हैं। इसमें केवल इतना मोटे रूप से बता दिया गया है कि कितने दिनों में अधिमास पड़ता है और तिथियों का क्षय कितने दिनों बाद होता है। इसके अलावा इस सिद्धांत में ग्रहणों की गणना के नियम भी निर्दिष्ट किए गए हैं। पर वे नियम सूर्य सिद्धांत और रोमक सिद्धांतों की अपेक्षा बहुत स्थूल है। गणना की सुविधा के लिए सन्निकट नियमों से काम चलाया गया है। यह सिद्धांत यह भी स्पष्ट करता है कि यूनानियों को उस समय देशांतरों का भी ज्ञान हो गया था। तभी तो इस सिद्धांत के अंतर्गत यह भी बता दिया गया कि उज्जैन और काशी से यूनान कौन से देशांतर में है। चौथा सिद्धांत था वासिष्ठ सिद्धांत। यह सिद्धांत पंच सिद्धांतिका में अति संक्षेप में समझाया गया है। यह बहुत कुछ पितामह सिद्धांत की तरह है, परंतु इस उससे कई बातों में अधिक शुद्ध है। इसमें राशियों पर प्रकाश डाला गया है, परंतु सूर्य और चंद्रमा की मध्यम व स्पष्ट गतियों पर इसमें प्रकाश नहीं डाला गया है। संभवतः वासिष्ठ को इन गतियों का ज्ञान नहीं था और संभवतः इसी कारण वराह मिहिर ने इस सिद्धांत को निम्न कोटि का बताया है। सौर सिद्धांत, यह सूर्य सिद्धांत भी कहलाता है। सूर्य सिद्धांत नाम का एक अलग ही ग्रंथ था जो वराहमिहिर के पंच सिद्धांतिका से पूर्व ही रच लिया गया था। इसके रचयिता का नाम आज तक अज्ञात है, परंतु आपके सूर्य सिद्धांत ग्रंथ में चौदह अध्याय हैं और इसके प्रथम अध्याय में सूर्य भगवान ने ही इस ग्रंथ के रहस्य को समझाने का प्रयास किया है।
सूर्य से उपदेश श्रवण कर भय नामक राक्षस ने ही इस ग्रंथ की रचना की थी, इसलिए इस ग्रंथ का नाम सूर्य सिद्धांत रखा है। वराहमिहिर ने सूर्य सिद्धांत को उच्च कोटि का स्वीकार करते हुए इसने अपने ग्रंथ में अपनाया है। सूर्य सिद्धांत के अनुसार सूर्य, चंद्रमा तथा बुध आदि समान कोशीय वेग से नहीं चलते, परंतु ज्योतिष गणित को सुविधाजनक बनाने की दृष्टि से यह मान लिया जाता है कि वे समान वेग से संचालित होते हैं। इस कल्पना के आधार पर गणना करने से जो फल प्राप्त होता है उसे मध्यम जा कहते हैं। ग्रहों की गति का वर्णन करने के उपरांत वराहमिहिर ने बीज संस्कार करना भी आवश्यक बताया है। यह बीज संस्कार गणना और वेद में अंतर आने पर किया जाता है। इसके अंतर्गत सूर्य, चंद्रमा और ग्रहों के बाणों की संख्या में परिवर्तन कर दिया गया। इसका तात्पर्य यह हुआ कि सूर्य की दैनिक गति में परिवर्तन कर दिया गया। बर्जेस ने सूर्य चंद्र की जो सारिणी अपने अनुवादित ग्रंथ में उल्लेखित की है, उससे पता चलता है कि सूर्य सिद्धांत में वर्णित मान बहुत कुछ सही है। आज के विकसित वैज्ञानिक युग में सूर्य का वर्षमान तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे नौ मिनट और दस पॉइंट आठ सेकंड है, जबकि सूर्य सिद्धांत के अनुसार यह मान तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे बारह मिनट और छत्तीस पॉइंट छः सेकंड का माना गया है। अतः स्पष्ट है कि सूर्य सिद्धांत के अनुसार जो सूर्यमान निर्धारित था वह आज के वैज्ञानिक सूर्यमान से बहुत कुछ समता रखता है। इसके अलावा सूर्य सिद्धांत ग्रंथ में ग्रहों की मध्य नीतियों गतियों का भी वर्णन है। पंच सिद्धांतिका के दूसरे अध्याय में ग्रहों की स्थिति स्पष्ट की गई है। ग्रहण के संदर्भ में चंद्रमा का व्यास 480 योजन बतलाया गया है। पृथ्वी के व्यास का योजन 1600 माना गया है, परंतु सूर्य का व्यास पृथ्वी से केवल चौगुना बताया गया है।
जो कि वास्तविकता से सर्वथा परे है। वैज्ञानिकों ने सूर्य को पृथ्वी से हज़ारों गुना बताया गया है। वराहमिहिर ने इस अध्याय में सूर्य ग्रहण पर प्रकाश डालने का प्रयास किया है, पर उनका गणित सही नहीं उतरा है। इसी ग्रंथ के अध्याय में अयन, संक्रांति, उत्तरायण, दक्षिणायन, चंद्र तथा सावन वर्ष के समयों का भी विवेचन किया गया है। इसमें बतलाया गया है कि सावन दिन सूर्य के उदय से लेकर दूसरे उदय तक रहता है। एक अध्याय में वराहमिहिर ने ज्योतिष में सहयोग प्रदान करने वाले यंत्रों का भी उल्लेख किया है। प्रथम तो उसके समय में अच्छे ज्योतिष यंत्रों का अभाव था। जो यंत्र उपलब्ध थे उनका उसने उपयोग किया, परंतु उसने सभी यंत्रों का भेद खोलकर रख देना उचित नहीं समझा। छेदक यंत्राणी नामक अध्याय में वराहमिहिर ने लिखा है कि केवल स्थिर बुद्धि के शिष्यों को ही ये बातें बतानी चाहिए। वृहद जातक, यह वराहमिहिर का दूसरा महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इस ग्रंथ में आपने यात्रा, विवाह के मुहूर्त, जन्म कुंडली आदि का वर्णन किया है। लघु जातक, उक्त ग्रंथ भी ज्योतिष से संबंधित है। वृहत संहिता, यह भी वराहमिहिर का एक उल्लेखनीय ग्रंथ है। इसमें चार हज़ार श्लोकों का संग्रह है। इस ग्रंथ में केवल ज्योतिष विज्ञान पर ही प्रकाश नहीं डाला गया है, अपितु अन्य विधाओं का भी ज्ञान कराया गया है। इस ग्रंथ से हमें तत्कालीन राज्यों, जनपदों, जनसाधारण के रीति रिवाजों, विश्वासों आदि के विषय में विशद ज्ञान प्राप्त होते हैं। आज से 1500 वर्ष पूर्व भारत की क्या अवस्था थी, इसकी जानकारी हम वृहद संहिता से प्राप्त कर सकते हैं। कृषि विज्ञान के ज्ञाता। खगोल विद्या और ज्योतिष विज्ञान के तो वराहमिहिर प्रकांड ज्ञाता थे ही, पर इसके साथ ही उन्होंने कृषि विज्ञान व ऋतु विज्ञान का भी अच्छा ज्ञान था। उन्होंने मिट्टी को उपजाऊ बनाने हेतु खाद की आवश्यकता पर ज़ोर दिया। इसके साथ ही उन्होंने उत्तम खाद बनाने की विधि बताई।
फलों की अधिक उपज पैदा करने हेतु उन्होंने उन्नत बीज उत्पन्न करने की विधियों पर भी प्रकाश डाला है। मौसम का वनस्पति पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसका भी आपने विश्लेषण किया है। उन्होंने लिखा है, बहुत अधिक तथा बहुत कम तापक्रम और सूखी हवाएँ वृक्षों में रोग उत्पन्न कर देती हैं। फलस्वरूप पत्तियाँ पीली पड़ जाती हैं, पौधों की कलियाँ मुरझा जाती हैं, पौधों की वृद्धि रुक जाती है और टहनियाँ सूख जाती हैं। उन्होंने वृक्षों और पौधों में उत्पन्न होने वाले विभिन्न रोगों का भी उल्लेख ही नहीं किया, अपितु रोगों का निदान भी बताया। उन्होंने बताया कि यदि सूखे जलवायु में भी पौधों की वृद्धि संतोषजनक होती है तो समझना चाहिए कि वहाँ की ज़मीन नीचे से नम है, वहाँ की ज़मीन के नीचे जल काफ़ी मात्रा में विद्यमान है। उन्होंने यह भी बताया कि पौधों की स्थिति को देखकर ही अकाल और वर्षा का अनुमान लगाया जा सकता है। इस प्रकार हमने गुप्त काल में विज्ञान की प्रगति के अंतर्गत वराहमिहिर के व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर प्रकाश डालने का प्रयास किया।